हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सब? तो आज हम डिस्कस करेंगे ThePundits का लाइव मॉक 12, जो कि कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट होता है और सैटरडे और संडे को लाइव होता है। काफी सारे बढ़िया स्टूडेंट्स इसे दे रहे होते हैं। और इस बार के मॉक टेस्ट के अगर लेवल की बात करें तो लेवल आपके लिए ज़्यादा लगा होगा आपको। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि सवाल कई ऐसे थे जो क्या कहते हैं सिली मिस्टेक्स जहाँ पर हुई होंगी, तो उसके क्वेश्चन वो नंबर थोड़ा सा बस आप ये कह लो एक दो ज़्यादा था, बाकी एज सच बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं थे, है ना। देखा था। चलिए, तो अगर ट्राई नहीं किया तो अभी कर लेना। ये जो सॉल्यूशन है आपको थोड़ा सा पहले मिल रहा होगा मॉक टेस्ट के एंड होने से, तो आप पहले मॉक टेस्ट को ट्राई करके ये ट्राई करना। मॉक टेस्ट ट्राई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं, जो बेस्ट क्वेश्चंस हैं वो हम ThePundits के यूट्यूब चैनल पर डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। वहां पर उस वीडियो का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगा कि आप चार मॉक टेस्ट लगाएं, मैंने लास्ट टाइम भी बोला था, और उसका एनालिसिस आप किसी का भी ना करें। चार प्लेटफॉर्म पे आ रहा है, हमने सब दिए, लेकिन एनालिसिस नहीं किया ना, तो जो बढ़िया सवाल है वो अभी छूटे हैं, अगली बार भी छूटेंगे, उसके अगली बार भी छूटते रहेंगे। इससे बेटर क्या है, आपने इस बार एक प्लेटफॉर्म का लगाया, उसका सॉल्यूशन देखा, बीच में आप कुछ प्रीवियस ईयर के मॉक लगा रहे होगे, तो आपको एक तो रिलेवेंट कौन सा ये भी पता चलेगा, साथ ही साथ एनालिसिस करने की वजह से जो अभी छूट रहे सवाल वो आगे नहीं छूटेंगे, ठीक है। इसलिए एनालिसिस जरूर करना। आइए, साथ ही साथ यहाँ पे ये भी लिखा हुआ कि इसे कितने परसेंट स्टूडेंट्स ने सही किया। अब जो कह रहे हैं एक ट्रेन जो है कवर कर सकती है 737 मीटर 33 सेकंड्स में, travelling at the same speed how many kilometres will the train cover in 5 hours. Answer हमें किलोमीटर में दिया है, यानी कि 737 मीटर पर सेकंड। इसको किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है, बड़ा करना है तो 18/5। याद मैंने कैसे करने को कहा कि भाई ऐसे याद कर सकते हो, 5/18 छोटा तो किलोमीटर से मीटर, बड़ा 18/5 तो मीटर से किलोमीटर। ये एक घंटे की स्पीड आ गई, किलोमीटर इतने किलोमीटर पर आवर। इसी को एक साथ 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आ जाएगा distance travelled in 5 hour. काटा पीटी कर दो, 0 से 0 गया। अब जैसे मैंने 33 देखा तो मुझे पता चला ये 11 से कट ही रहा होगा। 11 सिक्स जा 66, बचा आपका 7, ये 7। 11 से गया 3 टाइम्स, 3 से गया ये 6 टाइम्स। 7 सिक्स जा 42, 6 सिक्स जा 36 plus 4 40, 402 kilometre is the right answer. Next question पर बढ़े। क्या कह रहा है, एक डिसऑनेस्ट शॉपकीपर सेल करता है गुड्स को, कई बार हमने डिस्कस किया है, इसे एसपी अपॉन सीपी से करो। ये लिखना नहीं है, बस समझाने के लिए कह रहा हूं। बस इतनी बात समझो कि कुछ भी काम करने से अगर शॉपकीपर को फायदा हो रहा है तो एसपी बड़ा सीपी छोटा, कोई भी काम करने से शॉपकीपर को नुकसान हो रहा है तो सीपी बड़ा एसपी छोटा, दैट्स ऑल। अगर कोई चोरी करता है तो क्यों करता है? आप बाई चांस मान लो आपने चोरी करी तो क्या अपने फायदे के लिए करोगे किसी और के फायदे के लिए? ऑब्वियस सी बात है अपने फायदे के लिए, बस वही है। तो कह रहा है सबसे पहले एक डिसऑनेस्ट शॉपकीपर सेल करता है इस गुड्स एट अ लॉस, ऑफ 80%। लॉस हो रहा है ना, तो लॉस का मतलब लॉस अगर 20% का लॉस है, मतलब 80 और 100 ये दो वैल्यूज है ना, 80 बाई 100, हाँ या ना, बिल्कुल। तो अब ये समझो, इसे आप फोर बाई फाइव भी कर सकते हो, बट पहले ऐसे लिख दो, काटा पीटी तो हम बाद में कर देंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें हंड्रेड अपॉन एट्टी लिखना चाहिए या एट्टी अपॉन हंड्रेड लिखना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट यही है ना। सबसे सीधी बात मैंने आपको क्या कहा कि कुछ भी काम करने से अगर उसको नुकसान हो रहा है, इसका मतलब सीपी बढ़ा, खरीदा ज्यादा में बेचा कम में, ये हो गया बस। ये क्यों होगा? कुछ भी काम करने से जिससे उसे फायदा हो रहा है तो एसपी बढ़ा, नुकसान हो रहा है तो सीपी बढ़ा, दैट्स ऑल। आगे बढ़ो, उसने आगे कहा है लेकिन वो यूज करता है वेट 210 ग्राम, कितने की जगह? 350 की जगह। अच्छा 210 ग्राम यूज कर रहा है इसकी जगह, यानी इसको फायदा हो रहा होगा, यानी 350 ऊपर आ जाएगा और 210 नीचे आ जाएगा, ठीक है। और बीच में मल्टीप्लाई क्यों करते हैं? क्योंकि जो दो चीज एक साथ हो रही होती है वहां पे मल्टीप्लीकेशन का साइन आ जाता है। तो ये ये गया, ये ये गया, ठीक है। तो दो से गया हमारा ये चार बार, दो से गया ये पांच बार, और पांच से गया ये सात बार, सात से गया ये तीन बार। तो फाइनली इसको सॉल्व करने पर हमारा क्या आया, फोर बाई थ्री, यानी तीन रुपए की चीज कितने की बेची जा रही है, चार रुपए की बेची जा रही है, हम ये कह सकते हैं। तो इसका मतलब फायदा हुआ ना, तीन की चीज चार में बिक रही है, कितने का, एक का, कितने पे, तीन पर, thirty three one by three यानी thirty three point three three. Next question, इसको ट्राई किया है ना, आंसर बताइए कितना है। आसान सा सवाल था, 88% ने सही किया है। क्या कह रहा है question, Varun is thrice as good as Kirti, यानी कि हम समझ गए इसकी एफिशिएंसी वन है तो इसकी एफिशिएंसी तीन होगी। दोनों मिलकर वो काम को 28 दिन में कर सकते हैं, तो कीर्ति अकेले कितने दिन में करेगी? टोटल काम कितना, 28 दिन में काम हो रहा है, ये तीन कर रहा है, ये एक कर रहा है, कर रहा है, कर रही है, जो भी है, तो टोटल काम तो इतना हो गया। इसे करवाना किससे, कीर्ति से। तो कीर्ति की एफिशिएंसी वन थी तो डिवाइडेड बाई वन, अगर वरुण से करवाना होता तो डिवाइडेड बाई थ्री, थ्री से कट भी नहीं रहा था, फ्रैक्शन में है ही नहीं, तो कितना हो गया आपका, आठ चौक बत्तीस, चार दूनी आठ और तीन, एक सौ बारह। Option number C is correct. Find the value of ये। अब यहां पर क्या करना है, मैंने हमेशा कहा कि भाई यहां पर किसी की भी गलती हो सकती है, बस हड़बड़ी मत करना। तो तेईस इंटू में पांच, ये हो जाएगा आपका कितना, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह बीस में से गए तो आ गया पांच, पांच प्लस बाईस यानी सत्ताईस, ठीक है। फिर fifty four upon twenty seven, ये तो फिर भी इजी है, two two plus three five. आपको हमेशा एग्जाम में पहले इसको एक बार अपने कॉपी में लिख लेना है। क्वेश्चन नंबर फाइव का है कि ThePundits पे हमने यूट्यूब चैनल पर डिस्कस किया है, ब्लैंक का मतलब यही है। आइए सवाल क्या कह रहा है, if the number of school going children in a town is इतना and it is increasing annually by fifteen percent, तो बताइए टाउन के एंड में, मतलब What will be the number of school going children in town at the end of two years. यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, दैट इज कई बालक ये बच, ये बात सोचते हैं कि फ्रैक्शन में बदलना बहुत बड़ा काम है। जैसे पंद्रह परसेंट तो पहले लिखेंगे फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड, फिर फाइव थ्री जा और फाइव ट्वेंटी जा, इसका मतलब बीस से तेईस हो गया, यानी twenty three by twenty, twenty three का उल्टा लिख गया है, यानी ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी दो बार हम मल्टीप्लाई कर दें। मैं ये समझाना चाहूँ कि जरूरी है हर बार, देखो ऐसा नहीं है ये कोई बड़ा टास्क नहीं है, यहाँ पे कई बार हम गलती कर जाते हैं, ये बड़ा टास्क नहीं। जब यहाँ ये प्रैक्टिस के बाद खुद समझाओगे, जब बहुत सारे जीरो हैं तो ये हंड्रेड को काटने के लिए थे, कि हमने फालतू में शायद यहाँ पे कैलकुलेशन बढ़ा ली कि दो जीरो से दो जीरो काटोगे, दो से जाएगा पाँच, ये पच्चीस से जाएगा चालीस बार, तेईस का स्क्वायर करोगे उससे मल्टीप्लाई करोगे। अगर इसी को हम ऐसे ही लिख दें, काटा पीटी तो हम बाद में कर ही लेते, ये कितना हो गया one one five by hundred, और ये कितना हो गया one one five by hundred, दो जीरो दो जीरो चार जीरो एक दो तीन चार, यानी हमारा जो आंसर होगा उसके पीछे एक जीरो होगा, ये या ये हो सकता है, ठीक है। दूसरा मैंने आपको देखो ये दोनों तो एलिमिनेट हो गए, और दूसरा मैंने आपको ये भी बताया था यहाँ पर आप ऐसे भी कर सकते हो, ये नंबर एंडिंग विद फाइव, इसके अंदर फाइव, इसके अंदर फाइव, यानी ये पच्चीस का मल्टीपल है, पच्चीस का मल्टीपल। अब देखो जीरो हटाने के बाद देखो जीरो तो हटाओ, यहाँ पर पच्चीस का मल्टीपल यही है, ये करेक्ट है, एक तो ये हो गया। डिजिट्स हम लगा सकते हो, यहाँ पर हो सकता है लग रहा हो, एक बार देख लूँ, पाँच दो सात दो नौ तीन एक चार, पाँच और तीन आठ एक नौ दो, ठीक है, यहाँ डिजिट्स हम लग सकता है, बट डिजिट्स हम अधिकतर केस में हमारा टाइम वेस्ट कराता है। बाकी अगर ये काम नहीं करता तो 115 का स्क्वायर कैसे निकालते, वन वन फाइव, इसे ऐसे देखो नंबर एंडिंग विद फाइव का स्क्वायर कैसे, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और ग्यारह का अगला नंबर बारह, मल्टीप्लाई करोगे तो two, two plus one three और वन थ्री टू फाइव और एक जीरो। ऐसे भी कर सकते हो, बता रहा हूं मैं आपको, unit digit plus factor is a deadly combination. आप ये अगर ये प्रैक्टिस किया होगा तो दिख रहा होगा, यूनिट डिजिट प्लस फैक्टर हमने यहाँ यूज किया। आ जाइए one minus sine square theta into में cosec square theta sine square A cos, ठीक है। इसको देखो मैंने कई बार बताया क्या है, जब भी ऐसा सवाल दिखता है आप इसमें थीटा पुट करो, कब, जब आंसर न्यूमेरिकल हो। जब इस प्रकार के आंसर्स हो तो या तो आइडेंटिटी लग रही होगी, या फिर अगर वैल्यू पुट करना ही चाह रहे हो तो थोड़ा दिमाग से। जैसे मेरा मन तो ये कर रहा है यहाँ पर मैं 45 पुट करता, पहले मन ये करेगा क्यों सर जीरो या 90 क्यों नहीं, क्योंकि यार जीरो नाइन्टी पे ये हमें दिक्कत देंगे, ठीक। तो हमने क्या किया, हमने 45 की सोची, तो 45 पे पहले ऑप्शन देखो, कहीं दो ऑप्शन सेम हो रहे हो रहे हैं तो टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर इन दोनों में से हमने कोई करेक्ट आंसर हमें मिला तो टाइम वेस्ट, तो हम वैल्यू पुट कर सकते हैं 30 डिग्री, ठीक है। तो साइन थर्टी कितना होता है, हाफ, ये one minus sine square theta होता है हमारा कॉस स्क्वायर थीटा, तो साइन कॉस थर्टी कितना हो जाएगा आपका रूट थ्री बाई टू, यानी हो गया आपका थ्री बाई फोर इंटू में।
कोसेक यानी कि अपना साइन का उल्टा, साइन थर्टी हाफ टू का स्क्वायर हो गया आपका फोर, प्लस साइन थर्टी ये हो गया आपका वन बाई टू, ये हो गया वन बाई फोर, प्लस ये हो गया आपका root three three by four, ठीक। तो ये कितना आ गया, फोर से तो ये फोर चला गया, one by four plus three by four ये वन हो गया, थ्री प्लस वन फोर, तो फोर आंसर आ रहा है, यानी किसका स्क्वायर है, टू का स्क्वायर है, यानी ये हो गया आपका कोसेक स्क्वायर ए, है ना। थर्टी डालोगे तो ये आ जाएगा आपका टू, टू का स्क्वायर फोर। आप इसे वैसे आइडेंटिटी भी यहाँ दिख गई होगी, one minus sine square theta का मतलब क्या हो गया, कॉस स्क्वायर थीटा, और सबको मैं साइन कॉस में कन्वर्ट कर लूँ तो कोसेक स्क्वायर थीटा कितना होता है, ये होता है आपका वन अपॉन साइन स्क्वायर, तो डिवाइडेड बाई साइन स्क्वायर, और ये तो ब्रैकेट लगा हुआ है, बीच में प्लस है, तो sine square plus cos square ये वन हो गया, तो cos square upon sine square ये हो गया आपका cot square, cot square plus one is equal to cosec square. कैसे भी जा सकते थे, ठीक है। आ जाइए, अब ये सवाल अगर आप देखें इसे 46% स्टूडेंट सही कर पाए। डीआई के सवाल में आपको समस्या कब होगी पता है, जब कुछ नई लैंग्वेज होगी, भले वो सवाल कितना भी इजी क्यों ना हो, बट हमारे दिमाग को कुछ नई बात कह दे। ये शायद मैंने डीआई जब पहले सवाल करवाए थे मॉक्स में ही तब बताया था कि देखो यहाँ पर क्या दिक्कत आई, the table, the table the shows नहीं, the table shows the number of students appeared and qualified, यानी पहले अपीयर्ड है फिर क्वालिफाइड है, अपीयर्ड और क्वालिफाइड का रेशियो है, तो ये हमारे दिमाग के लिए एक नई इंफॉर्मेशन हो गई है ना, in thousands state wise in the CAT examination in the country, ठीक है। The total percentage of the students who qualified in year 2015 correct up to two decimal place. तो सबसे पहले समझो 2015 पर हमें बात करनी है, इसमें percentage of the students who who qualified, तो जो क्वालिफाई हुए हैं हमें उनकी परसेंटेज बतानी है। अगर यहाँ पे देखो अपीयर्ड पहले क्वालिफाइड बाद में, ठीक है ना, तो यानी बस दिस अपॉन दिस कर देंगे टोटल निकाल कर 2015 में। तो सबसे पहले टोटल कर लो भाई, आ जाओ। तो अब यहाँ पर यूनिट डिजिट से ही करना, थ्री प्लस वन फोर, आठ चार बारह, बारह और नौ हो गए आपके इक्कीस, इक्कीस और पाँच हो गए छब्बीस, कैरी गया दो, तीन दो पाँच चार नौ, चार नौ पाँच चौदह, सात इक्कीस, बाईस तेईस चौबीस, टू फोर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई। अब देखो यहाँ पर बेसिकली क्या है, यहाँ पर अगर आपने देखा हो यहाँ पर थाउजेंड करके लिख रहा है, इन थाउजेंड, उससे हमें फर्क पड़ता है क्या? हम रेशियो में क्या पढ़ते हुए आ रहे हैं, परसेंटेज में क्या पढ़ते हुए आ रहे हैं कि हमें रेशियो चाहिए, वो तीन जीरो यहाँ भी होंगे यहाँ भी होंगे, वो कट जाएंगे, हमें रेशियो से ही परसेंटेज निकल जाएगा। तो ये कितना है आपका, हाँ यहाँ पर कई बार क्या होता है, जैसे मान लो मैं पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर मेरे से गलती हो जाए तो भी कोई इशू नहीं है, तो यूट्यूब पर कई लोग आपको ऐसे बता देंगे अरे ये देखो चालीस साठ सौ एक सौ पाँच, ऐसे जादू करके ना सम निकाल देंगे, एग्जाम में वो चीज़ काम नहीं करती है। ये समझना जो चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल है वो देखो, वो सब तो इम्प्रेस करने के लिए सवाल ये हम कर रहे हैं तो मुझे टोटल तो पता ही होगा ना।
देख लो कहीं लिखा हो लिख लो, ये सब पे नहीं, जो बेसिक है जो हर बार काम करे हमें उसके ऊपर काम करना है, ठीक है। एग्जाम में कभी हुआ कभी नहीं हुआ तो दिक्कत है। तो ये जीरो आठ आठ पाँच हो गया आपका तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस से अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ सैंतीस, थ्री गया carry, four plus three seven, seven plus four eleven, eleven plus six seventeen, seventeen eight twenty five, twenty eight thirty, three zero seven into में हंड्रेड। अब ध्यान से मैं जो ये बात कह रहा हूँ मान लोगे तो बढ़िया है, नहीं तो कोई बात नहीं है। देखो कभी भी ना यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन यहाँ वहाँ आपने जो सीखा है अब वो लेटेस्ट क्वेश्चंस में थोड़ा सा कम अप्लाई होगा, आप उसको अप्लाई करके खुद देखो इंस्टेड ऑफ गेटिंग इम्प्रेस्ड। मैं तो बोल सकता हूँ अच्छा ये है 246 को 250 मान लो, 360 को 300 मान लो, मैं आंसर ले आया, ठीक है, ऐसे नहीं होगा। बेस्ट क्या है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। अप्रोक्सीमेशन की बात करें तो एक बात मेरी याद रखना कि अप्रोक्सीमेशन आप वहां पे कर सकते हो जब नंबर हमारा 100 से बड़ा हो, जैसे ये 300 से बड़ा है, ठीक है, ये 246 100 से बड़ा है तो वहां पर आप कर सकते हो। क्यों समझो, जैसे मैंने वन बाई नाइन है, इसको मैंने वन बाई टेन मान लिया, तो अरे तो मैंने तो केवल एक ही ऐड किया, और मैंने वन बाई नाइन्टी नाइन को वन बाई हंड्रेड मान लिया, यहाँ पर भी मैंने एक ही ऐड किया, लेकिन यहाँ पर परसेंटेज चेंज बहुत बड़ा हो जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर नाइन को मैंने नाइन पे वन बढ़ाया, यहाँ पे नाइन्टी नाइन पे वन बढ़ाया। क्या इस बात को आप समझ रहे हो? ये लगभग लगभग देखो वन बाई नाइन क्या होता है, ग्यारह से एक बटे नौ, ये कितना होता है वन टेन परसेंट, एक परसेंट का पूरा फर्क आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। ये कह लो वन बाई नाइन, एक मैंने नाइन पे अपने मन से बढ़ा दिया, यानी ग्यारह परसेंट बढ़ा दिया मैंने, यहाँ पे एक ही परसेंट बढ़ाया, तो टेन टाइम्स का फर्क है। तो नंबर अगर सौ दो सौ से बढ़ा है तब आप इजीली उसमें एक दो का ऊपर नीचे कर सकते हो। अब साथ ही साथ हमें ये भी देखना होता है, ऐसे ही नहीं ऊपर नीचे, ये देखो 80.13 है, ये 78 पॉइंट समथिंग है, केवल दो परसेंटेज का फर्क है, दो परसेंटेज। तो कई बार आप देखोगे कि आप अपने मन से अप्रोक्सीमेट कर दोगे, आंसर कभी गलत आ जाएगा। तो एक ऐसी चीज क्यों ना हम फॉलो करें कि जहां से हमारा हर बार ही करेक्ट आए। सर इसका बेस्ट मेथड क्या है, तो मैं आपको एक बार बेस्ट मेथड बता देता हूं और समझाने के लिए देखो मैं आपको एक लगभग अप्रोक्सीमेशन, बेस्ट अप्रोक्सीमेशन बता तो सकता हूं, बट यार उसका ना अब काम ज्यादा हो नहीं रहा है, वो ज्यादा यूजफुल नहीं है। देखो मैं आपको वो भी बताऊंगा, पहले समझो एग्जाम में करना क्या है, जो सबसे सिंपलेस्ट चीज है, जितना कटे काटो, यहाँ तो मुझे नहीं लग रहा कुछ कट रहा है 307 में, सीधे लिखो यार 307 डिवाइडेड बाई 246, इतना लिखना है, दो जीरो लिखने तो लिख दो, आपकी चॉइस है, ठीक है। यही करना, दिस बाई दिस इंटू में हंड्रेड। तो देखो 307 है तो ये तो जाएगा नहीं, यानी इतना आपको उठाना है, ठीक है। अब यहाँ से ना, अब ये आपको समझ में आ रहा है इसके टेबल कितनी बार जाएगा, तो ऐसा करो इसके दो डिजिट छुपा लो, 307 के दो डिजिट, तो इसके भी दो डिजिट छुपाओगे तो 24 दिख रहा है, 3 कितने जाए 24, 8 टाइम्स मैक्सिमम ये हो सकता है। तो हो सकता है यहाँ पर 8 टाइम्स हो जाए, 8 नहीं होगा तो 7 होएगा, अगर बड़ा छोटा वो आपको देखना है। 8 टाइम्स करो, 8 7 जा 56, ठीक है, और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, माइनस करने पर कितना है फोर, ये हो गया फोर्टी, अभी जा नहीं रहा तो जीरो आ गया, फिर भी नहीं जा रहा तो डेसिमल आ गया, फिर ये जीरो आ गया। तो अभी भी कैसे देखो, ऐसा करो इसकी दो डिजिट छुपा दो, इसकी दो, नहीं तो 307 आपको सीधे दिख रहा है एट्टी पॉइंट समथिंग है, ये आ गया नहीं आ गया। ये द बेस्ट तरीका है जो सिंपलेस्ट इज बेस्ट. अब दिखाने के लिए मैं जादू कुछ भी दिखा दूं। दूसरी बात, कभी भी अपने मन से कुछ जोड़ना चाहता है, आपका मन ये नहीं कर रहा कि इसको 300 बना दूं ताकि जीरो से जीरो कट जाए। अगर ऐसा करना चाहते हो तो समझना, ये बेसिक सी प्रॉपर्टी आपने पढ़ी होगी, जैसे मैंने लिखा थ्री बाई फाइव, ठीक है, तो अगर मैं इसमें इसी रेशियो में ऐड कर दूं तो जो हमारा ये सबट्रैक्ट कर दूं इसी रेशियो में, तो हमारा आंसर पर कोई चेंज नहीं पड़ेगा, मतलब रेशियो यही रहेगा, ठीक है। जैसे मैंने थ्री थ्री या नाइन ऐड कर दिया, फाइव थ्री फिफ्टीन ऐड कर दिया, तो नौ और तीन बारह, पंद्रह और पाँच बीस, चार से गए तीन बार और चार से गए पांच बार, फिर से वही रेशियो आ गया ना। तो कहने का अच्छा, तो कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि अब यहाँ पर अगर आप देखो अप्रोक्सीमेटली देखो, लगभग देखो ये क्या है, ये ऊपर वाला ढाई सौ है और नीचे वाला तीन सौ है, तो two fifty divided by three hundred, लगभग लगभग अगर आप इस रेशियो में इसमें छेड़खानी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इसमें से स-, 307 को मैंने तीन छः माइनस करना सात कर दिया, ठीक है, तो ये हो गया आपका 300। इसमें मेरे को 5 माइनस करना चाहिए क्योंकि इसमें सात छः कर रहा हूँ तो ऊपर 5, तो इसे 7 माइनस कर दी तो इसको 6 माइनस कर दो, तो दो जीरो से दो जीरो गए, थ्री एट या ट्वेंटी फोर, तो एट्टी आ गया। यानी 80 के एकदम पास में क्या है ये। अब ध्यान से सुनना, यूट्यूब पर यही होता है अधिकतर, मुझे तो पता ही आंसर है। अब मैंने कहा तो 80 एकदम हमने एकदम सही माइनस किया है तो यही हमारा आंसर वो 80 के एकदम पास। अरे भाई कभी ये भी तो पास हो सकता है, मैं ऐसे 79.8 दे दूं तो वो क्यों नहीं है। अब उससे बड़ा है छोटा हम कह नहीं सकते क्योंकि हमने यहाँ पर एग्जैक्ट फाइव बाई सिक्स का चेंज नहीं किया और एग्जैक्टली फाइव बाई सिक्स है भी नहीं। तो खुद समझो, ज्यादा दिमाग लगाना पड़ता है ऑप्शन चूज करने में। So this is the best, मेरी बात मानो, इसका, इसको याद रखना, ये बहुत सिंपलेस्ट वे है। आप कहीं से भी कोई अप्रोक्सीमेशन सीख रहे हो, जब जरूरत पड़ेगी एक बार इसको याद करना कि दो जितना डिवाइड करना है, जैसे यहाँ पर 2460 डिवाइड करना तो दो इसके हटा दो, दो इसके हटा दो, अप्रोक्सीमेट वहां से तुरंत पता चल जाएगा कि टेबल कितनी बार जाएगा। ठीक, आसान था, इसे कितनों ने करेक्ट किया था, इसलिए 50 से कम यहाँ पर आ गया था। ये देखो डिसेंट क्वेश्चन था, है ना। क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है वॉल्यूम का रेशियो इतना है, सरफेस एरिया का रेशियो बता दो। वॉल्यूम क्या होता है, क्यूब में होता है, सेंटीमीटर क्यूब, मीटर क्यूब, तो यानी ये किसी का क्यूब होगा, उसका स्क्वायर का रेशियो बता देना है। ठीक है, 343 सबको पता है 7 का क्यूब है, आया ना? मैंने कहा कम से कम, कम से कम जो है 10 तक 12 तक तो आपको क्यूब्स याद करने ही है। 12 क्योंकि खूब पूछते रहता है, 1728 है ना अपना, इसमें आ जाता है, अ, सी आई में, तो 15 तक याद कर लोगे बेस्ट रहेगा। तो आप समझ जाओगे ये हमारा 14 का क्यूब है।
तो ये रेशियो आगे भी कट रहा है वन रेशियो टू, ठीक है। तो यानी कि ये जो हमारी साइड का रेशियो होगा, यानी रेडियस का जो रेशियो होगा वो वन रेशियो टू होगा। क्लियर है? तो सरफेस एरिया का जो रेशियो आ जाएगा दैट विल बी वन का स्क्वायर और टू का स्क्वायर फोर, यानी option number C is correct. Clear? आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाल आसान है, क्या कह रहा है? सिंपल इंटरेस्ट किसी एक सर्टेन सम पे छह साल के लिए साढ़े आठ परसेंट पर इतना पर इतने रुपए सेवन फोर एट जीरो रुपए कम है किस सिंपल इंटरेस्ट से उसी सम पर टेन ईयर्स के लिए। अब बेसिकली क्या है, प्रिंसिपल हमारा सेम है, तो आप तुरंत पकड़ पा रहे होगे कि यहाँ पर सिक्स इंटू में एट पॉइंट फाइव मिल रहा है और यहाँ पर मिल रहा होगा टेन इंटू में एट पॉइंट फाइव, तो जो डिफरेंस है वो फोर ईयर्स के इंटरेस्ट का है। तो यानी अगर मैं आपसे कहूँ कि सेवन फोर एट जीरो ये कितना परसेंट की वैल्यू है, तो आप कहोगे सिक्स ईयर्स या टेन ईयर्स, यानी फोर ईयर्स इंटू में एट पॉइंट फाइव परसेंट। देखो अब मैं इसको निकालता, यहाँ तो चलो इजी कैलकुलेशन है, कल को मैं चाहूंगा कि एग्जामिनर यहाँ पे एट पॉइंट टू फाइव दे दे, एट पॉइंट वन फाइव दे दे, एट पॉइंट थ्री फाइव दे दे, तो हमने सीधे समझना है कि कितने परसेंटेज पे अगर हम बात करें, यहाँ पर कितने परसेंट ब्याज मिला, यहाँ पर कितने परसेंट ब्याज मिला, ये टेन इंटू एट, डिफरेंस कितना होगा, ये यहाँ पे मिलेगा ten into eight point five, यहाँ मिलेगा six point eight point five, eight point five same है, तो चार साल का इंटरेस्ट रेट इतना है, ये इसकी वैल्यू है। उसने सम पूछा है, सम क्या होता है हंड्रेड परसेंट, बस डेसिमल हटाओ जीरो लगाओ, काट दें, चार से इसको काट देते हैं पच्चीस बार और पच्चीस के पीछे एक जीरो, पाँच से गया ये पचास बार और पाँच से गया ये सत्रह बार, सेवनटीन से कट ही रहा होगा, पूरा पूरा आंसर है, तो सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट और एक ये जीरो, तो यानी हमारे दो तो जीरो हो गए, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू, तो double two triple zero is the right answer. ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्या कह रहा है, एक स्केलन ट्राइंगल है एबीसी जिसकी दो साइड्स है। अब देखो ये सवाल भी बढ़िया लगा, क्यों लगा, क्योंकि बहुत बेसिक सी चीज ही वो पूछ रहा है। तो कह रहा है कि बताइए तो तीसरी साइड क्या नहीं हो सकती, कांट बी। तो सबसे पहले समझो दूसरी साइड का क्या रेशियो रहता है, मतलब बातचीत क्या है। अगर ए बी दो साइड्स हैं तो जो तीसरी साइड अगर मैं उसे एक्स कहूं तो वो ए माइनस बी दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो उससे तो बड़ी होगी, है ना, और ए प्लस बी से छोटी होगी। इंपॉर्टेंट बात यह कि यहाँ पर इक्वल टू नहीं होता है, ठीक है ना, इक्वल टू हो गया तो सीधी लाइन हो जाएगी।
तो 8.9 प्लस 16 करो तो 16 और 8 कितने हो गए? 24 तो 24.9 यानी जो हमारी साइड है, तीसरी साइड जो है, वो 24.9 से बड़ी होनी चाहिए। तो 24.9 से छोटी है, कह रहे कांट बी द मेजर क्या नहीं हो सकता है है ना? तो 24.9 से हमारा छोटा है ना, ये सही है ये। हमारी ये जो तीसरी साइड है वो इससे छोटी होनी चाहिए, इसके बराबर भी नहीं है कोई ऑप्शन, ठीक है। अगर हम डिफरेंस ले लें तो डिफरेंस कितना है? पॉइंट वन करोगे तो नाइन हो जाएगा और छह और एक सात, सेवन पॉइंट वन तो सेवन पॉइंट वन यहाँ दे रखा है, सेवन पॉइंट वन नहीं हो सकती, ठीक है। अगर पूछता कैन बी द मेजर तो कैन बी में तो अभी ये भी हो जाता, ये भी हो जाता, ये भी हो जाता, इसलिए उसने कांट पूछ रखा है, ठीक है। ये हमने डिस्कस कर लिया है, लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, ये भी हमने डिस्कस कर लिया है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि ये बताना पड़ता है कि कई बच्चे जो है बीच से ज्वाइन कर लेते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर sine alpha plus sine beta की वैल्यू ये है तो cos alpha plus cos beta की वैल्यू ये है, तो बताइए कॉस अल्फा माइनस बीटा क्या होगा। देखो ये बहुत लंबा होगा क्योंकि इसका सॉल्यूशन हमें पता है कि कैसे करना है, इसलिए कि भाई दोनों को एक बार स्क्वायर करो, फिर जोड़ो, फिर सॉल्व करते जाओ, फिर आएगा। जब मुझे समझ में नहीं आया कि यार इसमें मैं आगे कैसे बढ़ूं, तो मुझे वहां पर वैल्यू पुट की सोचनी कि यार क्या मैं यहाँ पर वैल्यू कुछ पुट कर सकता हूँ, पहली बात। दूसरी बात कि क्या पुट करूं, यार ऑप्शन देखे हमने कि यार ऑप्शन तो अलग अलग से लग रहे हैं, plus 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 minus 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 plus, option सारे अलग अलग हैं। तो फिर मैंने सोचा क्या आसान सबसे रहेगा कि यार अल्फा को बीटा के बराबर अगर मैं मान लूं और इक्वल टू 45 मान लूं तो कैसा रहेगा भाई, अल्फा बराबर बीटा बराबर 45 हो जाए तो मेरे को पी की वैल्यू पता चल जाएगा जो कि क्यू के बराबर हो जाएगी, और अल्फा माइनस बीटा यानी ये हो जाएगा आपका कॉस जीरो, यानी मेरा आंसर वन आना चाहिए। आप और कुछ सोचना चाहते हो वो भी सोच सकते हो कि भाई चलो हम ऐसा करते हैं alpha is equal to beta is equal to zero कर ले, बट जीरो में रिस्क रहेगा ये नॉट डिफाइंड वगैरह कहीं ना बन जाए, ठीक है। आ जाइए करें, अल्फा बराबर बीटा है तो 45 45 तो one by root two plus one by root two, two by root two, two by root two का मतलब रूट टू, यानी पी बराबर यहाँ पर क्यू और बराबर रूट टू हो गया। यहाँ पर कितना हो जाए कॉस जीरो, यानी वन आंसर आना चाहिए रूट टू पुट करने पर। तो P square plus Q square तो two plus two four, four plus two eight, अरे ये तो पॉजिटिव आ रहा है, ये होगा नहीं। अगर मैं टू में से टू माइनस कर दूं, माइनस टू कर दूं, ये जीरो, ये भी नहीं होगा, है ना, ये तो माइनस का आ रहा है ना, नेगेटिव आ रहा है। टू माइनस टू ये तो हट गया, प्लस ये होगा। एक और देख लेते हैं, ये तो नहीं है, ये भी माइनस का है तो ये भी नहीं है, ठीक है। माइनस क्यों, अच्छा ये भी वन आ रहा है ना, ओके, तो ये दोनों हमारे ऑप्शन अटक रहे हैं, ठीक है। ऐसा करते हैं, अब दूसरी वैल्यू हम उठा लेते हैं, फिर इन दोनों को ही चेक करेंगे, क्योंकि ये भी आ रहा है ना, क्योंकि यहाँ पर जब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती तो मल्टीपल ऑप्शन हो सकते हैं, इसलिए हमने ये देखा, ठीक है। तो ये ठीक, आ जाओ, अब वैल्यू हम पुट कर लेते हैं, alpha is equal to beta is equal to zero put करते हैं। जीरो पुट करने से क्या होगा, अल्फा माइनस बीटा फिर से हमारा भी वन ही आना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, P की वैल्यू मुझे जीरो मिल गई और यहाँ पर मुझे Q की वैल्यू कितनी मिल गई, कॉस जीरो वन, ये कॉस जीरो वन, ये मेरे को टू मिल गई। अब वैल्यू देखो इसमें डाल के, अब अब बाकियों को चेक मत करो, अभी भी हमें वैल्यू कितनी मिलनी चाहिए, जीरो माइनस जीरो जीरो होता है, यानी अभी वन मिलनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया जीरो और टू का स्क्वायर हो गया फोर, ये माइनस आ रहा है, ये नहीं है। अगर यहाँ पे देखो ये तो जीरो हो गया, दो का स्क्वायर चार, चार माइनस दो दो, ये करेक्ट है। ये बात समझ में आई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next, if two kinds of grains which cost इतना एंड इतना are mixed in the ratio four ratio five, then what is the cost of the mixture per kg। सवाल आसान है, अप्रोच से टाइम बच सकता है। मिक्सचर एलिगेशन में मैंने पढ़ाया है लास्ट वीडियो डिटेल में, देखी ना हो तो देख लेना। देखो भाई, अब यहाँ पर एक बार लग करेगा छत्तीस इंटू चार प्लस चौवन इंटू पाँच divided by four plus five. Weighted average अगर हम लगाएं तो भाई इनमें डिफरेंस कितना है, अठारह दून छत्तीस, अठारह चौवन, एटीन का डिफरेंस है, जो कि कितने रेशियो की वैल्यू है, नाइन की वैल्यू है। छोटे वाले के अपोजिट को पकड़ो कि भाई इसकी वैल्यू कितनी है, तो इंटू में फाइव कर दो तो ये टेन आ गया, यानी इसकी वैल्यू टेन है, इससे टेन बड़ा ये होगा, यानी forty six is the right answer, ठीक है। ये डिस्कस कर लिया है वीडियो में दोनों सवालों का, मतलब इस पूरे का लिंक होगा, है ना, कितनी बार बताया जाए। आ जाइए इस क्वेश्चन पे, क्या कह रहा है, in a panchayat election three contestants A B and C are contesting, 80% of the total population of 15,000 cast their votes. तो 15,000 का 80% ने वोट डाला। There were no invalid और नोटा वोट्स इन द इलेक्शन, ठीक है, एक भी इनवैलिड नहीं हुआ। A got the least votes with only 1000 votes, ठीक है, ए को 1000 मिल गए, बी को 60% मिला टोटल वोट्स का, और वो इलेक्शन जीत गया, तो बताइए कितने वोट सी को मिले, ठीक है। तो हमारे टोटल वोट्स कितने हैं, 15,000, ठीक है, 15,000 टोटल हमारे कंटेस्टेंट, सॉरी कितने क्या है, 15,000 लोग हैं पॉपुलेशन। तो इसका 80% ने वोट डाला और 20% ने वोट नहीं डाला। हम अपने उसी ट्रेडिशनल मेथड से चलेंगे जैसे करते हुए आए। ए को सबसे कम वोट मिले, इसका हमें नंबर बता दिया 1000, ठीक है। बी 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 को मिला है 60% ऑफ द टोटल वोट्स, यानी इसका 60% मिल गया, तो इसका 60% कितना हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो गए, पंद्रह छिक्के नब्बे और दो जीरो, तो नाइन्टी, ये नाइन थाउजेंड तो बी को मिल गए, ठीक है। तो सी को कितने मिले, उसने यही तो पूछा है, तो सी को कितने मिले होंगे, इसका 80% निकालो, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस यानी बारह हजार, ये बारह हजार वोट है।
और ये है हमारे तीन हज़ार, ठीक है? इस बारह हज़ार में से दस हज़ार माइनस करो तो सी को मिले दो हज़ार। दो हज़ार ऑप्शन में नहीं है, क्यों नहीं है भाई? क्यों नहीं है? कहीं ऐसे तो नहीं कर दिया। देख लेते हैं। तो मेरे हिसाब से ना लैंग्वेज में थोड़ी सी गलती है। एक तरीका और हो सकता है, एक बार देख लेते हैं, रुको। कहीं इसको तो नहीं टोटल वोट्स मान लिया। एक यही ऑप्शन हो सकता है बट वो थोड़ा सही नहीं रहेगा, वो गलत ही बात है एक तरीके से, ठीक है? अगर इसको टोटल वोट्स मान लिया होगा, ये हज़ार ऐसा कैसा, कहीं इसका इसका सिक्सटी परसेंट बी को दे दिया हो, निकालना जरा इसका सिक्सटी परसेंट बारह छिक्के बहत्तर है सेवेंटी टू हंड्रेड अगर मैं मानूं तो तब आ रहा है क्या? सात तो eighty two hundred eighty two hundred इसको हो गए तो बच्चे कितने? आठ सौ, नौ हज़ार हो गए, नौ और तीन बारह, ठीक है? तो फिर शायद अड़तीस सौ ऑप्शन में होगा शायद शायद अड़तीस सौ था। देखो अब मैं ये बात बताऊँ यार, ये सवाल की लैंग्वेज जैसी अब तक पूछी जा रही है उस हिसाब से थोड़ा सा गलत है है ना? बट एक तरीके से जैसी भाषा लिखी उस हिसाब से सही भी हो सकता है। देखो 80 percent of total population of इतना कास्ट देयर वोट्स, वैसे लैंग्वेज क्या होती है, जैसे टोटल वोट्स जो है इसको माना जाता है, जो भी स्टार्टिंग में जैसे बोलते हैं ना, दो टाइप के सवाल होते हैं, डाले गए वोट्स का मिल रहा है ये टोटल वोट्स का, ये टोटल वोट्स वैसे माने जाते हैं अब तक जितने सवाल आए। बट यहाँ पर क्या हुआ है, चलो 2000 ऑप्शन नहीं दिया तो इसको सही मान सकते हैं, बट अदरवाइज हो सकता है एग्जाम में छूटे, शायद इसलिए बाकियों का नहीं रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अच्छे सवाल बनाने में कुछ सवाल थोड़े ऐसे भी हो जाते हैं। बट यहाँ पर क्या हुआ, पंद्रह हजार ने वोट्स डाले तो ये टोटल वोट्स हो गए, कौन से, एट्टी परसेंट ऑफ पंद्रह हजार, और कोई भी वोट इनवैलिड नहीं था, तो यही हो गए टोटल वोट, ऐसा मान के सवाल बना दिए, ठीक। चलो कोई बात नहीं, अगर ये छूटा था आपका, ये तो नहीं छूटा होगा, आसान सा सवाल है, थर्टी पुट कर देना है, साइन थर्टी होता है आपका हाफ और cos ninety minus eighty cos sixty, वो भी हो गया आपका half, half plus half one, eighty nine percent. अब चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर जब भी एल्जेब्रा के इस प्रकार के सवाल होते हैं, मैंने आपको कहा है कि 80% केस में मिनिमम बात कर रहा हूं कि वैल्यू पुटिंग नहीं होगी। कई स्टूडेंट्स वैल्यू पुटिंग करते हैं इसलिए सवाल हो नहीं पाता है। वैल्यू पुटिंग केवल यूट्यूब पे जो सवाल लोग आपको दिखाते हैं वहां हो जाएगी। समझो जब एल्जेब्रा का सवाल है और वहां पर हमें क्लीन क्लीन फॉर्मूला दिख रहा है, यानी एग्जामिनर चाहता है आप वैल्यू ना ढूंढ पाए, आप यहाँ पे फॉर्मूला ही लगाएं। पहले कभी हो जाता था कि वैल्यू पुट कर दी हो गया, लेकिन जब फॉर्मूला है तो फॉर्मूला ही लगेगा। देखो वैल्यू पुट कर रहे होगे तो टाइम लग रहा होगा, फालतू वेस्ट। यहां से हमें क्या मिल रहा है, A cube plus B cube बराबर थ्री सिक्सटी। इससे मिला हमें ए प्लस बी बराबर बारह।
और उसने पूछा क्या है, A by B plus B by A, तो ये तो कोई फॉर्म है ही नहीं। एलसीएम लोगे तो आपको मिलेगा ये A square plus B square upon A B. Done है, ये निकालना है। अब देखो आप यहाँ से भी सॉल्व कर सकते हो कि A cube plus B cube बराबर होता है A plus B into A square plus B square minus A B, है ना। ए प्लस बी की वैल्यू है तो आपको A square plus B square minus A B मिल जाएगा। फिर आप इसका स्क्वायर करोगे, दोनों को आप क्या करोगे, कंपेयर करोगे, फिर आपको ए बी की वैल्यू मिल जाएगी, है ना। वहां से थोड़ा लेंदी, फिर A square plus B square भी वहां से निकालोगे। अगर आप यहाँ से दूसरा फॉर्मूला क्या होता है हमारा, A cube plus B cube बराबर होता है A plus B multiplied by A square plus B square minus A B होता है ना। उसको आप ऐसे भी देख सकते हो कि यार ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसमें टू ए बी आ गया प्लस का, लेकिन हमें तो माइनस ए बी चाहिए, तो माइनस करो इसमें से थ्री ए बी, तो ये जो वैल्यू है दैट इज इक्वल टू आपका थ्री सिक्सटी। अब यहाँ पर ए प्लस बी की वैल्यू ऑलरेडी बारह है आपके पास, तो बारह से गए ये कितनी बार, तीस बार, ठीक। A plus B, A plus B आपको यहाँ पर ट्वेल्व गिवन है, तो ट्वेल्व का स्क्वायर कितना हो गया वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर में से थर्टी आप माइनस कर दो, ये थ्री ए बी उधर चले जाएगा। ये कितना आ गया आपका, ये आ गया आपका वन वन फोर, और वन वन फोर को आप थ्री से डिवाइड करोगे तो आपको ए बी मिल जाएगा। कितना मिल गया कि थ्री थ्री जा नाइन और बचा आपका चौबीस, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। ए बी की वैल्यू आपको थर्टी एट पता चल गई। ये ए बी कितना आ गया थर्टी एट, तो नीचे तो थर्टी एट आ गया। क्या हमें A square plus B square भी मिल सकता है? ए प्लस बी मेरे पास ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व का स्क्वायर कर दूं तो वन फोर्टी फोर, ये वन फोर्टी फोर किसकी वैल्यू मिली है, A square plus B square plus two A B, तो माइनस कर दो इसमें से टू ए बी, तो टू ए बी मतलब कि थर्टी एट का डबल यानी कि सेवेंटी सिक्स माइनस कर दो। ये कितना आ गया, ये आ गया आपका एट, बचा यहाँ पर तेरह, sixty eight divided by thirty eight, two से कट रहा है, ये आ गया आपका थर्टी फोर, ये आ गया आपका nineteen, thirty four by nineteen, option number B for Bombay is correct. Next, ABC is an isosceles triangle such that AB AC के बराबर है, इट इज गिवन दैट. चलो बनाना पड़ेगा, बनाते हैं फटाक से। ये हो गया आपका आइसोसेलेस ट्राइंगल ए बी सी। कह रहा है कि बी डी जो है ये परपेंडिकुलर है और ए सी के, और सी ई जो है ये परपेंडिकुलर है ए बी के। If angle D B C, D B C ये एंगल पच्चीस है, ठीक है। तो देखो जब आइसोसेलेस ट्राइंगल आपका ये बन गया तो ये दोनों साइड्स अगर बराबर हैं, ठीक है, तो ये वाली साइड इसके बराबर ही होगी, यानी इसकी लेंथ इसके बराबर होगी, तो ये वाला एंगल भी पच्चीस ही होगा। पहली बात तो ये है, ठीक। तो बी ए सी की वैल्यू पूछ रहा है, ये 25, ये 25 50, ये कितना हो गया आपका 180 माइनस फिफ्टी, 130, तो ये भी 130। अब ये एंगल 90, ये भी 90, ये 90, ये भी 90, तो अब ये क्या है, क्वाड्रिलेटरल है। अपोजिट एंगल का सम 180, तो इनका भी 180, क्योंकि ये 90 90 है, तो ये 130 है, ये 50 है। आप ऐसे कर सकते हो, है ना। सोचने को आप ऐसे भी सोच सकते हो कि यार ये 25 है, ये 90 है, तो ये रिमेनिंग एंगल आपको पता चल जाएगा कितना हो जाएगा, 90 25, ये हो गया आपका 5 30 और 65। अब ये 65 है तो ये भी 65 है, आइसोसेलेस ट्रायंगल 130 50। सोचने के तरीके कई, बट आंसर एक ही रहेगा। नेक्स्ट देखो भाई, कह रहे एक बैग के अंदर एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, किस रेशियो में, 5 8 और 12। तो यहाँ पर जो रेशियो दिया है किसका दिया है, कॉइन्स का रेशियो दिया है, 5 8 और 12। लेकिन आगे कह रहा है कि हमारे पास जो रुपए हैं वो 168 है, नहीं ये वैल्यू है, कॉइन्स का रेशियो दिया है, हमें वैल्यू दी है, तो वैल्यू का रेशियो निकालना पड़ेगा। अब ये कॉइन किस किस के, वन रुपये फिफ्टी पैसे ट्वेंटी फाइव पैसे। मैंने आपको कहा है कि जब रुपीज और पैसे दोनों हो तो आप पैसे में कन्वर्ट कर लो, यानी ये है आपके पास 100 पैसा का कॉइन, ये है आपके पास 50 पैसे का और ये है 25 पैसे का। अब मल्टीप्लाई कर लो, ये कितना आ गया आपका 500 आ गया, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एक जीरो, और ये आ गया आपका, आ, पच्चीस इंटू में बारह, तो पच्चीस इंटू में चार सौ होता है तो ये 300 हो गया। दो जीरो से ये सारे दो जीरो कट गए, यानी वैल्यू का रेशियो ये है। उसने पूछा है कि बताइए 25 पैसे के सिक्के कितने हैं, तो देखो 168, ये कितने रेशियो की वैल्यू है, 5 और 4 9, 9 और 3 12, ये 12 की वैल्यू है। उसने पूछा है बताइए 25 पैसे के सिक्के कितने, इंटू में 3। तो एग्जामिनर को एक ऑप्शन ये देना चाहिए, बट शायद ये दिया नहीं है, देख लेते हैं कि थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन एंड फोर टू जा एट, फोर्टी टू आ गया। एक ऑप्शन देना चाहिए था 42, ये गलत है। बेसिकली आपने क्या निकाला, बस हम निकाल दिए कि भाई ये निकालना है, ये वैल्यू निकाली आपने कि 168 में से तीन पच्चीस पैसे के सभी सिक्कों की वैल्यू, यानी 25 पैसे के जब सिक्के हम सारे एक साथ रख रहे हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो फोर्टी टू रुपीज आ रही है। अब यहाँ पर आगे कैसे बढ़ोगे, एक रुपए में 25 पैसे के कितने सिक्के होते हैं, 4, तो फोर्टी टू रुपीज में इंटू में 4 करना है, फोर टू जा एट और फोर फोर जा sixteen, one sixty eight correct answer है। एक ऑप्शन 42 होता मजा आ जाता, ये परसेंटेज करेक्ट और कम हो जाता। ये देखिए, Nishant and Abhishek are working at a construction site. In some engineering experiment, Nishant is constructing a wall while Abhishek is demolishing that wall. Nishant can completely build the wall in 8 days. Abhishek जो है 10 डेज लेता है to completely demolish the wall.
How many days will the complete wall be built for the first time if they work on alternate days? तो ये पाइप एंड सिस्टम वाला सवाल है, बट मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये हम डिस्कस कर चुके हैं, ये डिस्कस कर लिया, ये फिर से रिपीट हो गया बाईस तेईस, ठीक है। इसका लिंक जो है, जो अपनी वो वीडियो है ना, उसी में सारे सवाल हैं, इसको फिर से नहीं डिस्कस करेंगे। चौबीस, ठीक है, सही है। अब देखो, the given line graph shows the number of car manufacture in hundreds by company A and B over the years, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बढ़िया कैसे हो सकता था कि ये 134 ना थोड़ा ऊपर लिख गया है, 134 ऊपर यानी समझ जाओगे ना कि ये 134 जो वैल्यू है ये इसकी है और 120 वैल्यू इसकी है। ऐसे ही 148 ऊपर है, ये रही, ये इसकी वैल्यू, ये सब सही है। यहाँ पर ये ऐसे है, ये ऐसे होगा, ये इसका होगा वैल्यू, ये इसकी वैल्यू होगी, ठीक, ऊपर वाली वैल्यू ऊपर की। तो उसने कहा है कि what is the average number of car manufactured by B over the given period. तो कितने साल है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो डिवाइड बाई तो सिक्स होगा पहली बात। और ऊपर वैल्यू क्या होगी बी की, बी मतलब ब्लू कलर से, तो फिर वही यूनिट डिजिट से पकड़ लो, ठीक है, क्योंकि सबको लिखोगे उससे बेटर है कि आप यूनिट डिजिट से करो। तो यहाँ पर आओ, कहाँ से चलें, यहाँ से चलें, ऊपर वाला ब्लू, ठीक है, nine plus three twelve, thirteen, thirteen plus eight हो गया आपका ट्वेंटी वन, ऊपर वाला ट्वेंटी वन प्लस एट हो गया twenty nine, twenty nine plus four हो गया आपका थर्टी थ्री, ठीक है, कैरी गया आपका थ्री, तो three plus one four, four plus seven हो गया आपका इलेवन, इलेवन प्लस वन हो गया twelve, twelve five seventeen, seventeen plus four हो गया twenty one, twenty one plus three हो गया आपका ट्वेंटी फोर, टू कैरी गया, तो टू के बाद ये three four five six seven eight, eight four three, ठीक है, और उसके बाद जो है इन हंड्रेड कह रहा है तो दो जीरो और लगा दो, तो वैल्यू तो वैसे भी आई जाएगी काट के। तो पहले आठ और चार बारह, तीन पंद्रह, ठीक है, थ्री से काटा टू टाइम्स, थ्री टू जा सिक्स और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री। इसको मैं इंटू में हंड्रेड ही मान के चलता हूँ, ठीक है, वैसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं कैसे करता हूँ मैं आपको वो बताता हूँ सीधे। तो अभी हमारा हंड्रेड आगे बचा है, तो टू फाइव ज़ा टेन ऐसे कर दिया, तो फाइव वन ज़ा फाइव और एट फाइव ज़ा फोर्टी, पाँच दूनी दस और चार चौदह, one zero four five zero, one zero four five zero, दो जीरो है यहाँ पर। तो ऐसा होगा, यहाँ पर छोटा सा करेक्शन और रहेगा, इन हंड्रेड की जगह यहाँ पर इन थाउजेंड होगा, तीन जीरो लग, कई बार क्या कहता है इन इन थाउजेंड्स या फिर केवल लिख देगा इन, इनके बाद तीन जीरो होंगे और ऐसे चाहे तो वो ब्रैकेट में डाल देगा। इन थाउजेंड को ऐसे भी समझ है, कोई बात नहीं है, छोटी सी बातें हैं, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है इस तरीके के सवाल बनाने में टीम को। चलिए इसको 40 परसेंट ने करेक्ट किया है। आओ भाई समझते हैं। आ, क्या कह रहा है? कह रहा है एक ट्राइंगल है जिसकी साइड सी ए है। What is the length of the perpendicular from the opposite vertex to the side जिसकी लेंथ जो है 30 सेंटीमीटर। अब ध्यान से समझना। सबसे पहले तो हम ये देखना चाहेंगे कि ये ट्राइंगल किस प्रकार का है। कहीं एक राइट एंगल ट्राइंगल तो नहीं है, तो सब संख्याएँ छह से कट रही हैं। सिक्स थ्री जा eighteen, six four twenty four, six five thirty, तो ट्रिपलेट्स है, एक राइट एंगल ट्राइंगल है। तो मैं आपको ये भी बताता हूँ कि अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल ना होता तो हमारी अप्रोच क्या रहती, ठीक है। तो ये है आपका अट्ठारह, ये है चौबीस, ये है तीस। तो कह रहा है बताइए ये परपेंडिकुलर लेंथ क्या होगी। सबसे पहले एक ऑप्शन आपको पंद्रह भी दिया जाना चाहिए, जो कि दिया है, बहुत बढ़िया, ये गलत है। कारण क्या है, कई स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज रहते हैं। ये सरकम सेंटर है, ठीक है, यानी कि अपना परिकेंद्र, और ये परपेंडिकुलर है, ठीक है, यहाँ पर हमारा ऑर्थो सेंटर इस पर कहीं लाई कर रहा होगा। इन दोनों में अंतर है। ये दोनों पॉइंट एक कब हो जाते हैं, जब ये एक आइसोसेलेस ट्राइंगल होता है, साथ ही साथ right angle, isosceles right angle triangle में ये दोनों, ये सब बराबर होते हैं, ये 90 डिग्री भी होता है और साथ ही साथ ये परिकेंद्र भी होता है। तो ये दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं। ये गलती नहीं करना कि तीस का आधा, ये अलग चीज है, ये अलग चीज है। बेसिकली ये यहाँ पर बीच वो एग्जैक्टली मिडिल में है, ये नीचे कहीं है। ये पहली बात समझ में आई। तो इसको कैसे करोगे, इसको कर देते हैं कि यार ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है ये P into B by H होता है, P into B by H। Otherwise ऐसे समझो कि इस ट्राइंगल का एरिया कितना है, तो हाफ हाफ बेस इंटू में हाइट, यहीं से आई है वो चीज P into B by H। और अगर मैं इस ट्राइंगल का एरिया इसको बेस मान के निकालूं तो ये हाइट हो गया, तो हाफ एच इंटू में बेस अब थर्टी हो गया, तो हाफ से हाफ कट जाएगा, तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है that is eighteen into twenty four by thirty. Clear है? तो P B by H is equal to perpendicular distance, ये लिख लेना। ये कम बार आया इसलिए गलती हुई है। सिक्स हो जा सिक्स फाइव जा, ठीक है, तो ऊपर नीचे भले दो से और मल्टीप्लाई कर दो, तो अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस का डबल हो गया बहत्तर, बहत्तर को फाइव से डिवाइड कर दो, ये ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर दो, एक सौ चवालीस by ten, fourteen point four is the right answer. एक तो ये हो गया। दूसरा, अब ये भी सवाल पूछा गया है, आ सकता है, कम बार पूछा गया है लेकिन आ सकता है। क्या ये तीन कोई भी रैंडम आपको दे देगा साइड्स, जिससे कि ये राइट एंगल ट्राइंगल ना बने लेकिन स्केलन ट्राइंगल बन जाएगा, यानी विषम बाहु त्रिभुज बन जाएगा। उस केस में भी सवाल को करने के लिए आपको क्या करना है, कंसेप्ट यही लगाना है कि area is equal to area, जो मैंने यहाँ पे बताया, एरिया को एरिया से इक्वेट करके एरिया निकलेगा कुछ भी, लेट सपोज एक्स निकला, is equal to half base हो जाएगा आपका थर्टी इंटू में एच। इसका एरिया कैसे निकालोगे, स्केलन ट्राइंगल है और साथ ही साथ राइट एंगल भी नहीं है, तो आप निकालोगे हीरोन्स फॉर्मूला से। क्लियर है? ठीक।
बस इतने क्वेश्चंस ही थे, है ना, काफ़ी सारे रहे वैसे। तो आपको करना क्या है एट द एंड, अगर फिर से समरी बताऊं यार, जितने भी जहां से भी मॉक टेस्ट लगा रहे हो उसका इस प्रकार से डिटेल एनालिसिस जरूर, सॉल्यूशन देखा करो, कहीं वीडियो सॉल्यूशन मिलता है उसमें समझा करो, तब वो गलती फिर से नहीं होगी। अब जो बातें हमने यहाँ पे डिस्कस करी, इतने सारे सवाल थे खैर, तो ये बात आज समझ में आ गई, तो अब आगे ये गलती ना हो, इसे कहीं लिखना है लिख लो, रिवाइज कर लो, बट एक बार हमने गलती करी तो वो रिपीट ना हो, that should be our target.